Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE प्रीलिम्स के लिए Art and Culture की हमने जो सीरीज शुरू करी है उसमें इंडियन म्यूजिक का आज हम पार्ट सेकंड पढ़ने जा रहे हैं, राइट। सो मैंने आपको पहले ही बताया था पिछले सेशन में कि इंडियन म्यूजिक में हम तीन पार्ट पढ़ेंगे, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री, जिसमें पार्ट वन में मैंने आपको इंडियन म्यूजिक की हिस्ट्री और हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के बारे में समझाया था, जिसमें हमने समझा था कि हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के एलिमेंट्स क्या हैं, क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं और कौन-कौन से घराने हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के। आज हमारा सेकंड पार्ट है जिसमें हम Carnatic म्यूजिक के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, यानी हम Carnatic म्यूजिक का थोड़ा सा इतिहास देखेंगे और देखेंगे Carnatic म्यूजिक में क्या-क्या एलिमेंट्स और क्या-क्या म्यूजिक फॉर्म्स हैं, राइट। और जो तीसरा पार्ट रहेगा उसमें हम फोक म्यूजिक के बारे में पढ़ेंगे, राइट। सो आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch each and every previous video, right. Ancient और मेडिवल की सीरीज कवर हो चुकी है, मॉडर्न और कल्चर की सीरीज चल रही है प्रीलिम्स के लिए, UPSC CSE प्रीलिम्स के लिए। सो डेफिनेटली इन सभी सेशंस को देखिएगा। कॉन्सेप्ट यही चैनल है, सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल को, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इन वीडियोस को और इन वीडियोस को पूरा देखें। इन वीडियोस में मैंने जो सवाल पूछे हैं उनके जवाब मुझे कमेंट में दें और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें कि आपको सेशन, सेशंस अच्छे लगते हैं, बुरे लगते हैं या जैसा भी फील करते हैं आप, राइट। उसके अलावा इन सभी सेशंस के पीडीएफ आपको कहां से मिलेंगे? पीडीएफ मिलेंगे आपको मेरे Telegram channel Chauhan sir history और सभी Special Classes के लिंक जिन पर मैं लाइव आता हूं, जिन Special Classes में मैं अभी तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज कवर करवा चुका हूं। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हमारी चल रही है और अब सिलेबस के कुछ टॉपिक्स भी मैंने Special Classes में लाने शुरू कर दिए ताकि लाइव इंटरेक्शन हमारा बढ़ सके, राइट। सो Special Classes आपको लाइव अटेंड करना बहुत जरूरी है। उसके अलावा अगर आप मुझे डीएम करना चाहते हैं अपना कोई भी डाउट UPSC CSE से रिलेटेड, तो इंस्टाग्राम पर आपको मैं इसी नाम से मिल जाऊंगा, ठीक है। और अगर आप UPSC CSE के लिए थोरोली प्रिपेयर करना चाहते हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि एक पूरी स्ट्रेटजी बनाकर मैं प्रिपेयर करूं, सो Unacademy लेकर आया है उस काम के लिए subscription plans plus and iconic, जिसमें आपके पास आपके लिए अवेलेबल है daily live classes, highly structured courses, live test and quizzes और unlimited access to the content, right. Plus से ऑलवेज बेटर रहता है आइकॉनिक प्लान्स, क्यों? क्योंकि आइकॉनिक प्लान्स में personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material, study planner, ये एडिशनल फीचर होता है और ये प्लस के फीचर्स हैं, राइट। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से पढ़ने का आपको मौका मिलता है अगर आप सब्सक्राइब करते हैं Unacademy के Subscription प्लान्स को। और weekly one on one personal mentoring बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy का। लिमिटेड सीट्स हैं, ओनली हंड्रेड सीट्स। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से मेंटरिंग, मेंटरशिप पाने का आपको मौका मिलता है, राइट। उसके अलावा कॉम्बो प्राइजेस रिवील हो चुके हैं, जीएस प्लस ऑप्शनल और आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल आप देख सकते हैं यहाँ पर। अगर आप जीएस प्लस ऑप्शनल को सब्सक्राइब करते हैं, एक ईयर, दो ईयर या तीन ईयर का प्लान लेते हैं, तो ये है नए prices. Same goes for iconic GS, एक ईयर, दो ईयर और तीन ईयर के प्राइसेस हैं ये।
सब्सक्राइब करें अगर आप सोच रहे हैं कि थॉरली प्रिपेयर करूं मैं अपनी तैयारी, so this is the right time to invest in yourself. मैंने आपको हमेशा से कहा है कि आपको सीखना ही पड़ेगा, खुद पर इन्वेस्ट करना। सो अगर आप Unacademy के साथ जुड़ना चाहते हैं तो this is the right time, do subscribe. और अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो डेफिनेटली कोड यूज करेंगे आप मेरा, that is Chauhan underscore sir underscore history, Chauhan sir history, ताकि आपको मिले दस परसेंट का डिस्काउंट और मुझे मिले आप लोगों का सपोर्ट। ऑलराइट, उसके अलावा UPSC CSE महा सब्सक्रिप्शन ऑफर अभी सोलह जून तक जो है वो वैलिड है, जिसमें एक ईयर का प्लान आपको वैलिड रहेगा मेंस ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक, दो ईयर का प्लान आपका वैलिड रहेगा मेंस ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक। कोड यूज कीजिएगा चौहान सर हिस्ट्री सब्सक्राइब करने के लिए। ऑलराइट, उसके अलावा दस से सोलह जून द ग्रेट लर्निंग वीक चल रहा है हमारा, महा सब्सक्रिप्शन एक्सटेंशन जो है वो मेंस तक है। उसके अलावा twenty five percent plus ten percent off है कॉम्बो पर। दस ऑप्शनल कार ऑप्शनल सब्जेक्ट का जो है वो एक कार्निवल शुरू हुआ है, राइट। मैं आगे आपको दिखाता हूं कौन कौन से, और नोट्स और नोट्स हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल, राइट। ये हैं optional subject: geography, anthropology, sociology, agriculture, history, Hindi literature, public admin, economy, PSIR, psychology. Optional जो है वो शुरू होके हो गया इनके लिए, ठीक है। ऑप्शनल के कोर्सेस सोलह जून से शुरू हो जाएंगे। मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें और अपनी जर्नी शुरू करें। उसके अलावा अगर आप एक साथ पेमेंट नहीं करना चाहते हैं या नहीं कर सकते हैं तो UPSC CSE लेकर आया है लोन फॉर UPSC. बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है जिसमें कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं लिया जाएगी आपसे, कोई हिडन चार्ज नहीं होगा, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा, बहुत मिनिमल सा पेपर वर्क, दो घंटे के अंदर अप्रूवल और बहुत फ्लेक्सिबल सा टेन्योर, राइट। ये लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। मेक श्योर कि आप लोन का प्रोसीजर डेफिनेटली एक बार चेकआउट करें। उसके अलावा UPSC CSE के लिए हिंदी और इंग्लिश में ट्वेंटी बुक्स का मटेरियल अब Unacademy की तरफ से अवेलेबल है, जिसकी वर्थ है ten thousand rupees. Hundred percent syllabus completion है उसमें, हाईली स्ट्रक्चर्ड कोर्स है और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स द्वारा, UPSC एक्सपर्ट्स द्वारा ये कंपाइल किया गया है। तो मेक श्योर कि आप जरूर चेकआउट करें, ठीक है। उसके अलावा एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के batches, NCERT batches, Phoenix revision batches शुरू हो रहे हैं फ्रॉम सिक्सटीन्थ जून। मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें और अपनी जर्नी शुरू करें, right. Free test series available है, Pathfinder, rise and world affairs unlock करने के लिए कोड यूज करिएगा करिएगा चौहान सर हिस्ट्री। और हर संडे को Unacademy Combat टेस्ट होता है ग्यारह बजे, लाइव होता है, एंड्रॉइड एप्लीकेशंस पर अवेलेबल है। सिक्सटी मिनट्स में सिक्सटी क्वेश्चंस करने होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है और चार करोड़ रुपए के पूल में से आपको स्कॉलरशिप मिलती है। एनरोलमेंट बिल्कुल फ्री है, एनरोल करें मेरा कोड यूज करके, that is Chauhan sir history. The link is available in the description of this video. Alright, so let us start today session. आज हम इंडियन म्यूजिक में पढ़ने जा रहे हैं Carnatic म्यूजिक को। तो इंडियन म्यूजिक के पहले सेशन में मैंने आपको हिस्ट्री ऑफ इंडियन म्यूजिक बताई थी कि कैसे जो है वो इंडियन म्यूजिक डेवलप हुआ, राइट। फिर मैंने उसके बाद आपको बताया कि इंडियन, इंडियन जो क्लासिकल म्यूजिक है उसको हमने दो हिस्से में बांटा हुआ है, that is Hindustani classical music और Carnatic music. So Hindustani classical music में हमने हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के सभी घरानों को समझा था पिछले टॉपिक में, और उसके अलावा हिंदुस्तानी क्लासिकल मूवमेंट, अ, म्यूजिक के एलिमेंट्स क्या हैं या ओवरऑल क्लासिकल म्यूजिक के एलिमेंट्स क्या है, ये हमने पिछले टॉपिक में अच्छे से समझा था, राइट। सो आई होप कि आपने पिछला सेशन अच्छे से देखा हो ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो तैयार हो इंडियन म्यूजिक का। अब ये art and culture के सेशन है, ये प्री के लिए सेशन है, तो इस सेशन में डेफिनेटली आपको बहुत सारे फैक्ट्स मिलने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आप इन फैक्ट्स को ग्रैब करने के लिए तैयार रहें। लेकिन मेंस के लिए कुछ कॉन्सेप्ट्स भी मैं आपको बताऊंगा कि मेंस के लिए कौन-कौन से पॉइंट्स जो हैं वो कॉन्सेप्चुअल हैं और वो इंपॉर्टेंट हैं, मेंस में आंसर राइटिंग में आपको काम आएंगे, ठीक है। Carnatic म्यूजिक की बात करते हैं। The course of the evolution of Indian music saw the emergence of two different subsystems as Hindustani and Carnatic music. अब मैंने आपको बताया ना, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में विंध्या रेंज के ऊपर ये हिमालय है, ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है ना, ये विंध्या रेंज। तो जो विंध्या रेंज है ना, ये कल्चर को, इसने पॉलिटिकल शक्तियों को भी आगे बढ़ने से रोका, तो इसने कल्चर को भी आगे बढ़ने से रोका, ठीक है। वैदिक पीरियड, वैदिक जो मतलब ऋग्वैदिक जो लोग हैं वो लेटर वैदिक पीरियड में वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से ईस्ट की तरफ मूव किया उन्होंने, बहुत कम प्रपोर्शन उनका साउथ की तरफ मूव कर सका। मगध से बढ़ने वाली जितनी भी शक्तियां हैं वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर और गुजरात वाले रीजन की तरफ बढ़ी, साउथ में जाने में भी उन्हें समस्या हुई, राइट। गुप्तों की बात करें या आप बात करें अशोक की या मौर्य की, राइट। सो ये मैंने पॉइंट आपको ऑलरेडी हम रिपीटेडली काफी बार एस्टेब्लिश कर चुके हैं कि जो विंध्या की जो रेंज है या जो दक्कन वाला जो एरिया है, ये नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में एक ट्रांजिशनल जोन है और ये कल्चर को filter, not just culture, political शक्तियां, हर तरह के पॉलिट-, मतलब पॉलिटिकल शक्तियों को, कल्चर को, रिलीजन को, सबको फिल्टर आउट करने का काम करता है, ठीक है। That means अगर इंडिया में म्यूजिक डेवलप हुआ है और अगर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से इधर से तुर्कियों ने एंटर किया, ठीक है, उसके बाद तिमूरियों ने एंटर किया, अफगानियों ने एंटर किया, तो इनका जो नॉर्थ के म्यूजिक पर असर पड़ा होगा वो असर साउथ तक कम या तो नहीं पहुंचा होगा, ठीक है। कारण क्या है कि बीच में विंध्या रेंज है और दक्कन वाला रीजन है, इसीलिए हमें इंडियन क्लासिकल म्यूजिक में दो पार्ट्स, दो मतलब डि-, मतलब डिफरेंट जो है वो, अ, सब सिस्टम्स देखने को मिल जाते हैं, जिसको नॉर्थ वाले को बोलते हैं हम हिंदुस्तानी सिस्टम और साउथ वाले को बोलते हैं हम Carnatic सिस्टम।
ठीक है, Carnatic सिस्टम क्यों बोलते हैं आगे धीरे धीरे एस्टेब्लिश करते हैं, लेकिन आपको समझ आया ना कि जो बीच में विंध्या रेंज है, दक्कन वाला जो एरिया है, ये कल्चर्स को आगे बढ़ने नहीं देता है, इंटरमिक्स होने नहीं देता है। इसीलिए नॉर्थ इंडिया में अगर आप रहते हैं और अगर आप सेंट्रल इंडिया को पार करके साउथ इंडिया जाएंगे तो आप देखेंगे कि बिल्कुल ही अलग दुनिया में आ गए आप, बिल्कुल अलग तरीके के दिखने वाले लोग, बिल्कुल अलग भाषा, आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगी भाषा वो, ठीक है, बहुत डिफरेंट कल्चर, बट यस कुछ कलेक्टिव आपको बिलोंगिंगनेस वहां पर नजर आएगी, राइट। लेकिन ओवरऑल अगर आप कल्चरल डिफरेंसेस देखेंगे तो बहुत ज्यादा है, आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि हाँ बीच में कुछ था जिसकी वजह से नॉर्थ और साउथ के कल्चर्स जो हैं वो अच्छे से फ्यूज नहीं हो सके हैं एक ही सब कॉन्टिनेंट में होने के बावजूद, राइट। तो म्यूजिक कैसे अलग रह सकता था, तो म्यूजिक में भी यहाँ पर हमें ये दो सब सिस्टम्स देखने को मिलते हैं, दैट इज हिंदुस्तानी और Carnatic music, right. The terms Carnatic and Hindustani are found for the first time in Haripal Sangeet Sudhar Sudhakara written in fourteen century. तो सौराष्ट्र के रीजन के शासक हैं ये हरिपाल, और इनका ये लिटरेरी वर्क है दैट इज संगीत सुधार सुधाकरा सुधाकरा। इसमें हमें पहली बार ये डिसेंशन, ये दो हिस्से में बंटता हुआ नजर आता है, क्या बोलते हैं, इंडियन क्लासिकल म्यूजिक, है ना। So Indian classical music, Hindustani music और Carnatic म्यूजिक में पहली बार कहां बंटता हुआ नजर आएगा, हरिपाल की संगीत सुधार का। बहुत इंपॉर्टेंट कौन सा टाइप ऑफ क्वेश्चन है, सोर्स ऑफ हिस्ट्री है, राइट। तो टाइप ऑफ क्वेश्चन में आपको ध्यान देना है, सोर्स ऑफ हिस्ट्री, साइट से रिलेटेड क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन, राइट। तो खैर जहां जहां पर इस तरह के सवाल बनेंगे मैं मार्क आपको करवाता रहूंगा। Both the systems of music developed from original source. अब देखिए ये दोनों जो म्यूजिक के सिस्टम्स है ना, ये एक प्रॉपर सोर्स से डेवलप हुए हैं। अगर आप हिंदुस्तानी म्यूजिक सिस्टम को देखेंगे तो वो वैदिक पीरियड से डेवलप होता है। आपको ऋग्वेद में, सामवेद में, और फिर उसके बाद आप मुझे बताएंगे कि भारत मुनि की कौन सी रचना है जहां से हमें म्यूजिक के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, right. However, the music of north northern part of India assimilated some features of music of Persian Arabic musicians. तो मैंने आपको बताया ना, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से इन्वेजन्स हुए, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से एक्सपेंशनिस्ट इंडिया में आकर बसे, और वो एक्सपेंशनिस्ट अपने साथ अरेबियन, तुर्को, पर्शियन कल्चर लेकर आए। तो अरेबियन और पर्शियन एलिमेंट म्यूजिक का हमें साफ साफ नजर आता है हिंदुस्तानी म्यूजिक में या northern part of Indian classical music, right. On the other hand, the music of the South continued to develop along its original lines. South वाला जो है वो ओरिजिनल लाइन में डेवलप हुआ। अब ऐसा क्यों?
क्या साउथ में मुस्लिम शक्तियां नहीं डेवलप हुई? तो बिल्कुल बहमनी आकर साउथ में डेवलप हुए, ठीक है, दक्कन मुगल साउथ में आकर डेवलप हुए। तो साउथ में वो ओरिजिनल लाइंस कैसे बरकरार रही? क्योंकि जब Carnatic म्यूजिक हम देखेंगे ना, तो Carnatic म्यूजिक हिंदुस्तानी म्यूजिक की तरह उसमें पर्शियन अरेबिक एलिमेंट नहीं है, ठीक है, या बिल्कुल ना के बराबर है, कम है। तो इसका जवाब ये है कि Carnatic म्यूजिक की भले ही शुरुआत देवगिरी से हुई हो, Devagiri was the capital of किन, कौन से शासकों की कैपिटल है तुरंत कमेंट में बताएंगे, ठीक है। तो देवगिरी से भले ही शुरुआत हुई हो, यानी कि सेंट्रल इंडिया से शुरुआत हुई हो, थोड़ा सा नर्मदा के नीचे वाले महाराष्ट्र वाले रीजन से, लेकिन जैसे ही मुस्लिम शक्तियों ने पेनिट्रेट किया सेंट्रल इंडिया में, यहां से म्यूजिशियंस उठ के विजयनगर चले गए, ठीक है, और विजयनगर में काफी लंबे समय तक जो है वो हिंदू शासन, मतलब हिंदू शासकों का शासन जो है वो बना रहा। इसीलिए Carnatic म्यूजिक इसीलिए कहा जाता है क्योंकि Carnatic के रीजन में फला फूला ये, भले ही इसकी शुरुआत देवगिरी से हुई हो, लेकिन ये फला फूला Carnatic वाले रीजन में, विजयनगर शासक कृष्णदेवा राया के अंडर और फिर उसके बाद सबसीक्वेंट नायकों के अंडर ये फला फूला रहा, ठीक है। It is said that present day South Indian music flourished in Devagiri, the capital city of Yadavas in the Middle Age, है ना, यादवों की कैपिटल है देवगिरी, जिसको बाद में आ, क्या बोलते हैं, तुगलकों ने अपने कंट्रोल में लिया, खलजी ने भी अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश करी, खलजी के बाद तुगलकों ने और फिर उसके बाद मुगल्स ने भी अपने कंट्रोल में लिया इसको। देवगिरी के बाद इंपॉर्टेंट शहर क्या थे? देवगिरी, वरंगल और फिर नीचे एंटर करते हैं तो द्वार समुद्र, द्वार समुद्र के नीचे कांचीपुरम, कांचीपुरम के नीचे मदुराई तक, ठीक है। तो देवगिरी में जैसे ही मुस्लिम शक्तियां पहुंची, यहां से जितने भी आर्टिस्ट थे वो उठ के जो है वो द्वार समुद्र की तरफ दौड़े, ठीक है, यानी जहां पर विजयनगर डेवलप हुआ। But after the invasion and plunder of the city by the Muslims, the entire cultural life of the city took shelter in Vijayanagar empire under the reign of Krishna Deva Raya. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। Thereafter the music of South India came to be known as Carnatic music. यहां से ये कर्नाटका म्यूजिक के नाम से, Carnatic म्यूजिक के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। I hope आपको इनको हिस्ट्री समझ आई होगी, right. The advent of Purandaradasa, बहुत ही इंपॉर्टेंट म्यूजिकोलॉजिस्ट है पुरंदरदासा। पुरंदरदासा को इनफैक्ट कहा जाएगा क्या है ये, पितामह है ये Carnatic म्यूजिक के, ठीक है, father of Carnatic music. In the year 1484 in his important landmark in development of Carnatic music, इन्होंने Carnatic म्यूजिक को एक बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब एक अलग पहचान, एक डिस्टिंक्ट पहचान प्रोवाइड करी कि जैसे एक अलग तरीके का म्यूजिक है, राइट। लेकिन यहां पर ध्यान दीजिएगा, जिस तरह हिंदुस्तानी म्यूजिक जो है वो प्रिजर्व, पहले हिंदुस्तानी म्यूजिक को पैट्रोनेज प्रोवाइड करी शासकों ने, है ना, चाहे वो मुगल नोबिलिटी हो, राइट, या अन्य हिंदुस्तानी जो मतलब जो हिंदू शासक है उन्होंने पैट्रोनेज प्रोवाइड करी, और फिर उसके बाद घरानों में बट गया। लेकिन ऐसी कहानी जो है वो दक्षिण भारत का जो या Carnatic के रीजन का या जो Carnatic म्यूजिक है इसकी घराने वाली कहानी नहीं रही, राइट। इनको पैटर्नेज शासकों ने दी, फिर ये घरानों में डेवलप नहीं हुए। और जैसे अलग-अलग, जैसे जयपुर का जो घराना है, ठीक है, आगरा का जो घराना है, ग्वालियर का जो घराना है, दिल्ली का जो घराना है, इनके म्यूजिक में डिफरेंसेस नजर आते हैं, मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताए थे। वैसे डिफरेंसेस आपको, वैसे क्लियर कट डिफरेंसेस आपको Carnatic म्यूजिक में नहीं देखने को मिलेंगे। अगर वो अलग-अलग रीजन्स में, अलग अलग-अलग रीजन्स में अगर Carnatic म्यूजिक बजाया जा रहा है ना, मान लीजिए हम्पी में अलग बजाया जा रहा है, कांचीपुरम में बजाया जा रहा है, या आंध्रा में बजाया जा रहा है, या नीचे दक्षिण भारत मतलब, त्रावणकोर में अगर Carnatic म्यूजिक को प्रैक्टिस किया जा रहा है, तो आपको थोड़ा बहुत रीजनल डिफरेंस नजर आ जाएगा, लेकिन इतना क्लियर कट डिफरेंस नहीं नजर आएगा जितना किसमें हुआ करता था, जितना घराना म्यूजिक में होता है, ठीक है। He affected systemization and refinement in the art. He is known as Carnatic Sangeet Pitamaha. ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आ गया, कौन? Purandar Das, right. He introduced the Malwa Gaula scale, Malwa Gaula raag introduce किया है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, as the basic scale for music instruction. He also framed graded exercise for beginners of the music. बिल्कुल जो बिगिनर हैं, बिल्कुल म्यूजिक सीख रहे हैं, सो दैट मीन्स उन्होंने म्यूजिक को आप ये मान के चलिए कि ऑर्गेनाइज किया बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। जो म्यूजिक सीखना चाहता है या जो फर्दर हाई लेवल पर म्यूजिक परफॉर्म करना चाहता है, उनके लिए रास्ता क्लियर किया। द स्वर वाली जनता वरिस, अ, वरिसा, वरिसास, द सुलाडी सप्तताल अलंकार and geetams composed by Purandar Das form the basis for mastery in the art. ये क्या क्या है? ये म्यूजिक की फॉर्म्स हैं, ठीक है। जैसे हिंदुस्तानी म्यूजिक की फॉर्म मैंने आपको बताई थी ना, ध्रुपद, ख्याली, उस तरह ये Carnatic म्यूजिक की फॉर्म्स हैं, ठीक है। जनता वरिसास, सुलाडी, ताल अलंकार, गीतम, आगे मैं आपको कराऊँगा म्यूजिक की फॉर्म्स, राइट, डिटेल में करेंगे हम इन्हें। तो और खास तौर पे सुलाडी सब, अ, क्या बोलते हैं, सुलाडी सप्त ताल अलंकार आपको ध्यान रखना है, ये खास तौर पे जो है वो जुड़ेगा किसके साथ, पुरंदर दास के साथ, ठीक है। In the seventeen century there was introduction of the scheme of 72 melakartas. Melakartas basically राग ही हैं, ठीक है। तो ये आ गया एक और डिफरेंस, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में 6 मेन राग हैं, लेकिन Carnatic क्लासिकल म्यूजिक में 72 मेल कर्ताज हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। It was introduced by Venkatamakhi and laid down in his monumental work Chaturdandi Prakashika. Chaturdandi मतलब चार बुझाएं या चार रास्ते हैं म्यूजिक को परफॉर्म या म्यूजिक को प्रैक्टिस करने के, 1620 में, यानी कि अर्ली सेवनटीन सेंचुरी में। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्ट्री, ठीक है। जो 72 मेल, अ, मेल कर्ताज हैं ये कहाँ पर ऐड हुए हैं, किसने ऐड किए हैं, ये कहाँ से मिले हैं, सोर्स ऑफ हिस्ट्री क्या है, तो सोर्स ऑफ हिस्ट्री है चतुर्दंडी प्रकाशिका। और ये हैं ये 72, ठीक है, ये 72 हैं, आप देख रहे हैं, ये 72 रागों के नाम हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। खैर हमें इतना डीप में नहीं पढ़ना है, जस्ट मैंने फॉर सेक ऑफ, अ, मतलब आपको दिख जाए कि ये राग इस तरह लिखे गए हैं, ठीक है। The Melakarta scheme is a highly comprehensive and systematic formula that includes within its fold all the modes used in ancient as well as modern systems of music of different parts of the world. तो ये मेल करता इतना, इतना डिटेल में है ना ये कि पूरी दुनिया के अगर आप कोई भी म्यूजिक ढूंढ लेंगे ना, ठीक है, तो आपको मेल करता में वो उनकी स्कीम्स जो है वो नजर आ जाएंगी। मान लीजिए अगर आप सालसा म्यूजिक ढूंढते हैं, ठीक है, तो सालसा म्यूजिक, जो स्पेनिश सालसा म्यूजिक है वो कहीं ना कहीं जो है वो मेल करता की स्कीम्स आपको सालसा में भी नजर आ जाएंगी। तो ये इतना ज्यादा, इतना ज्यादा डिटेल में है ये, right. The birth of musical trinity, next चीज, ये म्यूजिकल ट्रिनिटी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। म्यूजिकल ट्रिनिटी जो है वो जुड़ी है Carnatic म्यूजिक के साथ। तीन ऐसे म्यूजिशियंस हैं जिन्होंने Carnatic म्यूजिक को हाइट्स पर लेकर गए हैं, ठीक है। त्यागराज, मुथुस्वामी दीक्षितर और Shyam Shastri at Tiruvallur led the dynamic development of Carnatic music. इन तीन व्यक्तियों का नाम ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इस पर डायरेक्ट सवाल बन जाता है। सवाल इस तरह भी बन सकता है कि कौन मेंबर नहीं है म्यूजिकल ट्रिनिटी का, Carnatic म्यूजिक की म्यूजिकल ट्रिनिटी। सो त्यागराज, मुथुस्वामी दीक्षितार और श्याम शास्त्री, तीन नाम आप खासा ध्यान रखेंगे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Next, in the post Trinity period, so Trinity period क्या है आपका, 1750 से 1850, यानी मिड एटीन सेंचुरी से मिड नाइनटीन सेंचुरी। सो यानी मिड नाइनटीन सेंचुरी के बाद और ट्वेंटियथ सेंचुरी में जो और नए आर्टिस्ट आए Carnatic म्यूजिक के, वीणा कुपैयर, पतनम सुब्र-, सुब्रमण्य अय्यर, रामनद श्रीनिवास अय्यनगर, मैसूर सदाशिवा राव, मैसूर वसुदेवाथर और पपनम शिव शिवम एंड अदर्स। तो आप यहाँ पर ध्यान दे रहे हैं, इधर पंडित या उस्ताद टाइटल्स नहीं है जो हिंदुस्तानी म्यूजिक में यूज हुआ है। ध्यान देंगे Carnatic म्यूजिक के जो आर्टिस्ट हैं उसमें पंडित और उस्ताद ये जो टाइटल्स है ये इस्तेमाल होते हुए नजर नहीं आए, ठीक है। द संगीत संप्रदाय प्रदर्शिनी बहुत ही ज्यादा important, again important source of history, written by Subrahma Dikshitar. Subrahma Dikshitar कौन है? अगेन अ Carnatic म्यूजिक के म्यूजिकोलॉजिस्ट हैं, स्कॉलर हैं। In the year of 1904 is the important text on Carnatic music. तो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट कौन कौन से आ गए? संगीत संप्रदाय प्रदर्शिनी, उसके अलावा एक हमने और भी देखा था ऊपर, अ, एक सेकेंड, ये रहा, ठीक है, वेंकट मखी द्वारा लिखी गई चतुर्दंडी प्रकाशिका। तो ये इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्स है, ध्यान देना है आपको, ठीक है। इन पर सवाल बन जाते हैं, घुमा फिरा कर सवाल पूछ लिए जाते हैं यहाँ से, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये। The outstanding feature of Carnatic music is its raag system and the highly developed and intricate tal system. Now the difference between, वैसे तो आखिरी में मैं आपको Carnatic म्यूजिक और हिंदुस्तानी म्यूजिक में डिफरेंस बताऊंगा, लेकिन एक बेसिक डिफरेंस ये है कि हिंदुस्तानी म्यूजिक के जो वोकल्स है ना वो इतने क्लियर नहीं होते, और हिंदुस्तानी म्यूजिक का टेम्पो थोड़ा स्लो होता है as compare to Carnatic music. Carnatic music का ताल सिस्टम बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, बहुत कॉम्प्लेक्स ताल्स इस्तेमाल होती हैं यहाँ पर, और जो राग हैं वो उनके थोड़े से फास्ट होते हैं, टेम्पो उनका थोड़ा तेज होता है, और वोकल्स पर खासा ध्यान होता है यहाँ पर, ठीक है। इधर साहित्य कहते हैं ये वोकल्स को, ठीक है, वोकल्स के लिए साहित्य वर्ड इस्तेमाल होता है। तो साहित्य पर खासा ध्यान होता है किसमें, Carnatic में, as compare to, uh, Hindustani system, right. It has made it extremely scientific and systematic and unique in all respects. Though clear-cut demarcations in style of musical presentation similar to gharanas of Hindustani system are not seen in Carnatic music, yet we do come across different styles in rendering composition. तो देखिए different type of Carnatic music है, लेकिन जिस तरह घराने स्टाइल ही बिल्कुल अलग-अलग है, वैसे डिफरेंट स्टाइल्स हमें नजर नहीं आएंगे। तो this is again a difference between gharana music and Carnatic, मतलब Hindustani music and Carnatic music. A well compose song, अब देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, Carnatic म्यूजिक का एक वेल कंपोज्ड सॉन्ग के तीन बेसिक हिस्से तो होने ही चाहिए, वो है पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम।
ठीक है, चरणम, ये तीन स्टांजाज होते हैं बेसिकली, पहला पल्लवी, दूसरा अनुपल अनुपल्लवी और तीसरा चरणम, और सीक्वेंस जो है वो बदलते रहते हैं, लेकिन आइडियल सीक्वेंस यही होता है, पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम। ठीक है, Pallavi is the most cases, Pallavi in most cases is the first section, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम, ये आपको ध्यान रखना है, यही सीक्वेंस। ठीक है, of the song which may be repeated again after Anupallavi and Charanam. लेकिन जो अलग अलग आर्टिस्ट हैं, जो अलग अलग तरह के फॉर्म्स हैं, है ना, आगे मैं आपको म्यूजिक के फॉर्म बताऊंगा, Carnatic म्यूजिक के फॉर्म में। अब now there is a difference, another difference between Hindustani और classical, Hindustani and Carnatic music, कि जो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक है ना, उसमें बहुत सारी इंप्रोवाइजेशन हो जाती है। अगर मान लीजिए हिंदुस्तानी म्यूजिक में पल्लवी अनुपल्लवी चरणम वाला सिस्टम होता, तो वहां पर वो आर्टिस्ट की डिस्क्रिप्शन पे होता है कि वो पल्लवी अनुपल्लवी को ऊपर नीचे रख ले, ठीक है, लेकिन इधर फिक्स है, पल्लवी के बाद अनुपल्लवी के बाद चरणम आएगा। ठीक है, लेकिन कुछ केसेस में पल्लवी फिर अनुपल्लवी फिर पल्लवी फिर चरणम फिर पल्लवी भी हो सकता है। ठीक है, is uh, it is usually short one or two lines and is the thematic line of the song responsible for setting the mood. So जिस तरह हम कोई आइडियल आंसर लिखते हैं, उस आंसर में हम इंट्रोडक्शन लिखते हैं, तो Carnatic म्यूजिक या Carnatic कोई म्यूजिक का जो गाना है, उस गाने का मूड क्या रहेगा, क्योंकि ये जो रस है ना, नौ रस जो होते हैं, ठीक है, नौ रस जो है, ठीक है, म्यूजिक के, जैसे करुणा है, प्रेम है, ठीक है, जो नौ रस हैं, आगे बताऊंगा क्या है ये, तो किस रस का गाना है, वो रस जो है वो किस में पता चलता है, पल्लवी में पता चलता है। ठीक है, Anupallavi is usually the second section of the song. It follows the Pallavi and precedes the Charanam. So Anupallavi, Pallavi, Anupallavi और चरणम। ठीक है, पल्लवी में क्या है, ये तो मूड बताता है, दो लाइंस में बताया जाता है कि किस मूड का गाना है ये, है ना, किस रस का गाना है। अनुपल्लवी जो है वो पल्लवी के बाद आएगा। After this Pallavi is repeated. ठीक है, पल्लवी, अनुपल्लवी और फिर से पल्लवी हो सकता है। It enhances the mood set by Pallavi. Anupallavi क्या करता है, पल्लवी के मूड को एनहांस करता है, यानी पल्लवी जो, पल्लवी में जो मूड सेट होगा, जो बताया जाएगा कि वोकल्स के साहित्य के माध्यम से जो बताया जाएगा कि ये है कहानी। ठीक है, मान लीजिए जैसे रावण सीता मैया को हरण हरण करके ले जा रहे हैं, ठीक है, तो सीता मैया जो है वो जब किडनैप हो रखी हैं तो अब वो गा रही हैं, ठीक है, तो उनका मूड कैसा है, उनका उनका मूड जो है वो गुस्सा भी है और डर भी लग रहा है उन्हें, राइट, तो इस तरह का कुछ मूड है, तो वो पल्लवी अनुपल्लवी के माध्यम से एक्सप्लेन किया जाएगा। ठीक है, और बीच में राग होगा, मतलब राग अलापा जाएगा, फिर बीच में पल्लवी जो है वो बोला जाता है, राइट, ये साहित्य का हिस्सा है। It is often considered optional by certain composers. Anupallavi optional है कुछ कंपोजर द्वारा, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे pallavi is essential, anupallavi can be optional, right. और फिर charanam is, uh, is the end and concluding section of a song and it is sung after pallavi and anupallavi, ठीक है। तो ये क्या है, जैसे आंसर में लिखते हैं ना हम इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन, तो एक कंक्लूजन क्या है आपका, चरणम है, ध्यान रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, सवाल बन सकते हैं प्री में नहीं तो मेंस में आंसर बन, मेंस आंसर राइटिंग में क्वेश्चन ऐसा बन सकता है। अ सॉन्ग में है वो मल्टीपल चरणम्स, मल्टीपल चरणम हो सकते हैं, ठीक है। तो पल्लवी, अनुपल्लवी, पल्लवी, एक चरणम, एक और चरणम, ठीक है। Usually the charanam is the third stanza but some songs have no anupallavi, तो कुछ में अनुपल्लवी नहीं है तो पल्लवी के बाद सीधा charanam. In this case charanam is the second and is called samasthi charanam. अगर अनुपल्लवी नहीं है तो चरणम को कहा जाएगा समस्थी चरणम। ध्यान रखेंगे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट सवाल बनता है इस पे कि समस्थी चरणम क्या है, ठीक है। तो समस्थी चरणम Carnatic म्यूजिक की कंपोजिशन का एक हिस्सा है और समस्थी चरणम तब इस्तेमाल किया जाता है जब अनुपल्लवी नहीं इस्तेमाल हो रहा हो, राइट। अब देखते हैं main musical forms of Carnatic music. सबसे पहला है सबसे बेसिक गीतम, ठीक है। तो जो बिल्कुल बेसिक से म्यूजिक को समझ रहे होते हैं ना, वो गीतम गाते हैं, ठीक है। It is the simplest type of composition which is taught to beginners of music. So गीत कौन गाते हैं? बिगिनर्स ऑफ म्यूजिक, ठीक है। Its music is a melodic extension of the raag in which it is composed and tempo is uniform, uniform tempo. It has no sections dividing one part of the song from other, so that means anupallavi pallavi वाला सीन अभी तक नहीं है गीतम में। And is sung without repetition from the beginning to end. So ऐसा नहीं होगा कि पल्लवी अनुपल्लवी एंड then again पल्लवी, नहीं, एक ही लय में गाया जाएगा, ठीक है। टेम्पो भी ऊपर नीचे नहीं होगा और एक ही लय में गाया जाएगा, ठीक है। Its theme is usually devotional. अब नाउ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि थीम क्या है Carnatic म्यूजिक की। तो Carnatic म्यूजिक क्या है? Carnatic म्यूजिक जो है वो क्लासिकल, इंडियन क्लासिकल म्यूजिक है, लेकिन उसमें हिंदू एलिमेंट सबसे ज्यादा है। सो that means इसकी थीम जो है वो मोस्टली डिवोशनल आपको नजर आएगी, ठीक है। यानी कि हिंदू देवी देवताओं या जितने भी स्टोरीज हैं, मतलब समझ रहे हैं, पुराणों से जुड़ी हुई स्टोरी या अन्य जितनी भी स्टोरीज प्रेवलेंट है, रीजनल स्टोरीज भी क्योंकि साउथ इंडिया की बहुत सारी हैं, सो डिवोशनल हो सकता है, उसके अलावा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में, राजाओं के बारे में, आचार्यों के बारे में, या उसके अलावा जनरली लव के बारे में, है ना, ठीक है। तो इमोशंस जो नवरस हैं, इमोशंस एक्सप्लेन भी, सो डिवोशनल में भी नवरस होता है ना, क्योंकि राधा और कृष्णा की स्टोरी में भी तो आप जो है वो लव को एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। या और भी जैसे मैंने आपको सीता मैया का एग्जाम्पल दिया तो उसमें भी जो है वो अन्य कई सारे इमोशंस एक्सप्रेस किए जा सकते हैं। तो mostly the theme is devotional, otherwise secular themes भी इस्तेमाल होती हैं किसमें। लेकिन जिस तरह हिंदुस्तानी म्यूजिक में आपको इस्लामिक थीम्स भी दिख जाएंगी, Carnatic म्यूजिक में आपको इस्लामिक थीम्स नहीं नजर आएंगी, ठीक है। Though there are few geetas in praise of musical luminaries and acharyas. तो डिवोशनल देख रहे हैं, आचार्य पर्सनैलिटीज से रिलेटेड, म्यूजिकल ल्यूमिनरीज या अन्य पर्सनैलिटीज से रिलेटेड गाने। नेक्स्ट आएगा सुलाड़ी, ठीक है। गीतम के बाद अगला म्यूजिक फॉर्म है सुलाड़ी। जैसे हमने वहां पर, अ, ध्रुपद, इन-, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में हमने क्या देखा था ना, ध्रुपद और ख्याली, गजल, तराने, वो सब देखे थे। यहाँ पर आ गया अब गीतम के बाद Suladi. It is very much like geetam in musical structure, that means कोई टेम्पो में चेंज नहीं होगा, ठीक है, and arrangement, but the Suladis are of a higher standard than geetam. तो सबसे नीचे गीतम है, गीतम से ऊपर जो है वो सुलाड़ी गाई जाती है, ठीक है। The Suladi is a tal malika, the sections being in different taal. अब सुलाड़ी गीतम से अलग क्यों है? क्योंकि जैसे गीतम में एक ही, अगर कोई ताल बज रही है तो एक ही ताल का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। सुलाड़ी में जो है वो ताल बदल सकती है, ठीक है, तो अलग-अलग बीट्स का इस्तेमाल हो सकता है। This is difference between geetam and Suladi, ठीक है। Sahitya syllables are fewer than in the geetas and there is profusion of vowels extension. गीत में साहित्य ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। साहित्य मैंने आपको बताया ना, साहित्य मतलब कि जो लिरिक्स हैं उसके लिए साहित्य वर्ड इस्तेमाल हो रहा है Carnatic म्यूजिक में। तो गीतों में साहित्य ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। सुलाड़ियों में साहित्य एज कंपेयर टू गीत कम है, लेकिन इसमें ताल जो है वो ज्यादा है, ठीक है। The theme is devotional and are composed in different tempo such as vilambita, तीन ताल विलंबिता, ठीक है, उसके अलावा मध्या एंड द्रुता। तो अलग-अलग तालों में ये डिफरेंट डिफरेंट टेम्पोज जो हैं वो डिफरेंट तालों से क्रिएट होती हैं। तो अलग-अलग ताल होते हैं इसमें, गीत में एक ही कांस्टेंट ताल रहती है, right. Purandar Das has composed many Suladi. मैंने थोड़ी देर पहले बताया था ना, पुरंदर दास द पितामह ऑफ Carnatic म्यूजिक, इन्होंने कई सुलाड़ी जो है वो कंपोज करी। बहुत important point, difference between geetam and Suladi भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आएगा आपका सर्वजाति क्या है।
अब जाति वर्ड जो है वो इस्तेमाल, जातियां पांच जातियां हैं, ठीक है। अब ये जाति जो है वो कास्ट सिस्टम वाला नहीं है, ठीक है, ये ताल के लिए इस्तेमाल हो रहा है। पांच जातियां हैं और इन पांच जातियों में कई जो है वो ताल हैं, कुल मिला के पैंतीस और उससे भी ज्यादा जो है वो तालें मौजूद हैं Carnatic म्यूजिक में, ठीक है। तो सर्वजाति देखते हैं क्या है। It originated as dance form with jatis tal solfa syllables like ताका तारी कीता नाका तानिन गिनतम, राइट। तो सोल्फा सिलेबल्स क्या होते हैं? डोरेमी फासो टीला, राइट। तो ये जो अंग्रेजी सिलेबल्स हैं, जो सिलेबल्स होते हैं ना, जैसे मान लीजिए पॉकेट वर्ड है, है ना, तो पॉकेट वर्ड में पॉकेट, ठीक है, तो दो आवाज आ रही है, एक बार ओ की आई, एक बार ई की आवाज आई, तो ये दो सिलेबल्स इस्तेमाल हो रहे हैं इसमें, ठीक है। तो इस तरह सिलेबल्स पर डिपेंड करते हैं जाति, ठीक है। तो तारी की ता नाका तानी, तो इस तरह जो है वो गाया जाता है। देख रहे हैं इसमें दो दो सिलेबल्स हैं, ता री की ता ना का, ठीक है, तो दो दो सिलेबल्स हैं इसमें सब में। बट लेटर श्याम शास्त्री, ध्यान देंगे श्याम शास्त्री ट्रिनिटी का हिस्सा है, one of the musical trinity composed sarva jatis without jatis which are brilliant concert pieces noted for their musical value. So इसमें जाति नहीं इस्तेमाल हो रही, दैट मीन्स इस तरह के जो है वो बीट्स ताल जो है वो नहीं है, ठीक है। It is learned after a course in geetams, it is, तो गीतों के बाद आप किसको सीखते हैं? स्वर जाति। सर्व नहीं है, मैं सर्व गलत बोल रहा हूं, दैट इज स्वर जाति, ठीक है। किसने डेवलप किया है? श्याम शास्त्री साहब ने। तो ये फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। देखिए मैं बीच बीच में कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, लेकिन वो मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जस्ट मैं बिल्कुल बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। अदरवाइज प्री के लिए मैंने आपको बोला ही है फैक्ट्स को कैच करते जाओ, ठीक है। तो जो सर्व जाति है किसने डेवलप किया है? श्याम शास्त्री ने, ठीक है। It is more complicated than the geetas and it paves the way for learning of varnams. तो आगे वर्णम एक और जो है वो म्यूजिक फॉर्म आएगा। तो गीता, गीतम के बाद स्वर जात, सॉरी स्वर जाति और स्वर जाति के बाद वर्णम सीखा जाता है, ठीक है। देख रहे हैं आप गीतम में भी सिंगल ताल होती है, स्वर्ण जाति में जातियां इस्तेमाल ही नहीं हो रही है, कॉम्प्लेक्स ताल्स का इस्तेमाल ही नहीं हो रहा। वर्णम में देखते हैं कि क्या एवोल्यूशन हुआ। तो ये एवोल्यूशन जैसे पोकेमोन का एवोल्यूशन होता है ना, वैसे गीतम से स्वर्ण जाति से वर्णम एवोल्यूशन हो रहा है। ध्यान रखना आपको, इस पर सवाल बनते हैं, ठीक है। It consist of three sections, Pallavi, Anupallavi और चरणम। नाउ जो स्वर जाति है इसमें ये तीन सेक्शंस हैं, पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम, right. The theme is इधर डिवोशनल, हीरोइक और अमोरस। तो मैंने आपको बताई है ठीक है कि दक्षिण भारत में जो वॉरियर्स है उनको सेलिब्रेट किया जाता ही है, मुरुगन उनका देवता ही है, वॉरियर देवता, राइट, जिसको नॉर्थ में कार्तिक के नाम से और हम हिमाचल में केलोंग के नाम से पूछते हैं, ठीक है। जाति स्वरम क्या है, ठीक है, एक देखिएगा यहां पर एक है स्वर जाति और एक है जाति स्वरम, डिफरेंट म्यूजिक फॉर्म्स है, ध्यान दीजिएगा। This is musical form belonging to the realm of dance music. Now this is again a dance music. स्वर जाति भी एक डांस म्यूजिक है और जाति स्वरम भी एक डांस म्यूजिक है, right. It is similar to स्वर जाति in musical structure but it has no साहित्य और वर्ड्स। डिफरेंस आ गया ना। पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम होगा, लेकिन यहां पर साहित्य होगा यानी कि लिरिक्स होंगे, और यहां पर साहित्य नहीं होगा, यानी पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम जो है वो ताल और राग के माध्यम से मतलब इंट्रोड्यूस किया जाएगा, राइट। पल्लवी अनुपल्लवी जो है वो ताल और राग के माध्यम से दिया जाएगा, ठीक है। The piece is sung with solfa syllables. अब ये सोल्फा सिलेबल्स वही जो मैंने आपको बताया ना, दो उसमें दो सिलेबल होते हैं, ठीक है, तो सल्फा सिलेबल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, जाति जिसको बोलते हैं ना, ठीक है, Carnatic म्यूजिक में जाति कहा जाएगा, और पांच जाति हैं और टोटल जो है वो पैंतीस ताल है इसमें, ठीक है। It is noted for its rhythmical excellence and the jati pattern used in it, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आ गया ये वर्णम, तो आ गया ना, ठीक है। गीतम, गीतम के बाद स्वर जाति, स्वर जाति और जाति स्वरम सिमिलर हैं, डिफरेंस ये है कि जाति स्वरम में साहित्य का इस्तेमाल नहीं होता, ठीक है। और फिर आ गया आपका वर्णम। This musical form is called varnam because many of the swar group patterns called varnas is in, in ancient music are interwoven in this texture. वर्णम क्यों कहा जाता है, ठीक है, ऐसे स्वर ग्रुप जिनको वर्णा कहा गया है एंशिएंट म्यूजिक में, पुराने म्यूजिक में वर्ण कहा गया है उनको, वो इसमें इंक्लूड किया जाता है। तो काफी एंशिएंट टाइप ऑफ म्यूजिक आप इसे मान सकते हैं, ठीक है। It is a musical creation of high order combining itself all the characteristic feature of raga in which it is composed. Very few words and profusion of vowels mark the sahitya of this form. The theme of the piece is either bhakti or shringar, love, ठीक है। सो श्रृंगार जो है वो क्या है, एक नवरसों में से एक है, राइट, ध्यान देना है आपको। There are two type of varnams, तान वर्णम और पाद वर्णम। तान वर्णम परफॉर्म किया जाता है और पाद वर्णम डांस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पद वर्णम, राइट, पद मतलब चरण, ठीक है, पद वर्णम। तो यहां पर आपको ध्यान देना है, ठीक है।
इसमें जो है वो साहित्य कम है, देख रहे हैं आप, साहित्य कम है इसमें। The former is musical concert form while the latter is purely dance form. Next आएगा कीर्तनम। वर्णम समझ आया आपको? नेक्स्ट आएगा अब कीर्तनम, ठीक है। तो क्या क्या फॉर्म्स हैं? गीतम, गीतम के बाद सुलाड़ी, सुलाड़ी के बाद स्वर जाति, स्वर जाति के बाद जाति स्वरम, के बाद वर्णम, के बाद कीर्तनम। So Kirtanam as a name suggest आपको पता चली गया ना, जो कीर्तन किए जाते हैं, ठीक है। It originated in about the later half of fourteen century. The Talpakkam, Talpakkam is a place in Andhra Pradesh, Talpakka. Composers of fifteen century were the first to compose kirtans with the sections Pallavi, Anupallavi और चरणम। तो कीर्तनम में भी पल्लवी, अनुपल्लवी, चरणम मौजूद हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसलिए Carnatic म्यूजिक में रखा गया इसे। It is valued for the devotional content of sahitya, right. तो कीर्तन जो है वो क्या होते हैं? डिवोशनल होते हैं। तो कीर्तन में जो बोला जा रहा है वो डिवोशनल है। Clothed in simple music the kirtanam abounds in bhakti bhav. भाव क्या है इसका? भक्ति है, ठीक है। It is suited for congregational singing as well as individual presentations, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आएगा कृति। कृति बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। तो कीर्तनम आपको समझ आया ना, कांग्रेशनल मतलब कि बड़े परफॉर्मेंस दी जाती है। तो कीर्तन जो है वो सबको बुलाकर किया जाता है ना, आस पड़ोसी, जैसे हमारे यहाँ अभी घर मोहल्लों में कीर्तन होते हैं तो आस पड़ोसी सबको बुलाया जाता है, ठीक है। तो अब जो कीर्तन होता है वो तो बहुत मॉडर्न वर्ड्स का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन यहाँ पर तेलुगु, तमिल, कन्नड़ भाषा का इस्तेमाल हो रहा है। मोस्टली कीर्तनम जहाँ से ओरिजिनेट हुआ है वहां पर तेलुगु भाषा का इस्तेमाल, क्योंकि ये आंध्र रीजन से डेवलप हुआ है, ठीक है। इट इज अ हाईली, अब कृति क्या है? It is a highly evolved musical form. देख रहे हैं आप, गीत, उसके बाद जाति स्वरम, सुलाडी, ये अभी हाईली डेवलप्ड नहीं है। हाईली डेवलप्ड जो है वो वर्णम से हाईली डेवलप्ड म्यूजिक फॉर्म हो जाती है, ठीक है। वर्णम हाईली डेवलप्ड है। Kirtanam is not again a highly developed, क्योंकि बहुत सिंपल म्यूजिक का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कृति एक हाईली डेवलप्ड म्यूजिक फॉर्म है, बट किसका? कीर्तनों का। कीर्तनों का हाईली डेवलप्ड म्यूजिक फॉर्म है kriti. It was only after the emergence of kriti as a musical form that a definite style in musical compositions became a possibility. The Carnatic music, so कृतियों के आने के बाद ही Carnatic म्यूजिक को एक डेफिनेट स्टाइल, एक डिस्टिंक्ट स्टाइल जो है वो डेवलप होता हुआ मिला, right. The Carnatic music world is grateful to the musical trinity for their contribution in the field of Nibadha Sangeeta in the form of kritis. बहुत इंपॉर्टेंट।
जो म्यूजिकल ट्रिनिटी है मिड मिड एटीन से मिड नाइनटीन सेंचुरी की, उन्होंने इन कृतियों को आगे बढ़ाया जिससे Carnatic म्यूजिक को मतलब एग्जिस्टेंस मिला है। ठीक है, ध्यान देंगे आप। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ट्रिनिटी है उन्होंने कृतियों को आगे बढ़ाया है। ठीक है, field of Nibadha Sangeeta, the highest limit of aesthetic excellence is reached in, so सबसे highest limit of aesthetic excellence, ठीक है, देखने में सुनने में सबसे ज्यादा सुंदर क्या लगता है, कृति। ठीक है, द राग भाव, raga bhav is brought out in all the rich and varied colours in this form. The Pallavi, Anupallavi and Charanam are minimum and essential angas of kriti. तो कृति में पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम तो मिनिमम होंगे ही, लेकिन उसके अलावा और भी जो है वो आप मान सकते हैं कि, अ, मतलब डेकोरेट और भी मतलब एलिमेंट्स को जोड़कर डेकोरेट किया गया है कृतियों को। ठीक है, the Pallavi is sung first followed by Anupallavi and ends with Pallavi. So वही कृति में Pallavi, Anupallavi, Pallavi and then Charanam, right. The Charanam is sung next and linked with Pallavi before ending. ठीक है, और चरणम खत्म होता है तो साथ साथ में पल्लवी भी जोड़ा जाता है इसके साथ। There are kritis in all existing ragas in all principal taal. बहुत इंपॉर्टेंट, जितने भी प्रिंसिपल ताल हैं, ठीक है, जितने भी प्रिंसिपल, जितने भी राग हैं, उन सब के लिए कृतिज मौजूद हैं। इतनी इंपॉर्टेंट है कृतिज। ठीक है, यानी कि हर राग में या हर राग को मतलब हर राग को यूज करके कृति जो है वो बनाई गई है। ठीक है, kritis as a musical form has many features in common with Dhrupad of Hindustani music. बहुत ही ज्यादा important, kriti is equal to Dhrupad, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट सवाल बनता है ये। ठीक है, मुथु स्वामी, अब ट्रिनिटीज में से किसने खास ध्यान दिया है? Muthuswami Dikshitar has compose many kritis in Dhrupad style, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। ध्रुपद स्टाइल में किसने कृति, बहुत I can not even stress more कि ये पॉइंट कितना इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट सवाल बनेगा, देखिएगा इस पे। Besides the essential angas many decorative anga, अच्छा और एसेंशियल अंग तो हैं ही, क्या क्या, पल्लवी, अनुपल्लवी और चरणम, और भी अंग हैं, क्या क्या हैं, ठीक है। Also appended to kritis for embellishment, यानी कि और सुंदरता बढ़ाने के लिए, जैसे कि चित्त स्वर, ठीक है, मध्यमका, मध्यमकला सहि, सॉरी मध्यम काल साहित्य, उसके अलावा सोलकट्टू स्वर, संगति, गमका, ये सब ताल और राग को मिक्स करके बने हैं ये एलिमेंट्स। ठीक है, ध्यान देंगे, ताल, साहित्य और राग, इन तीनों को मिक्स करके बने हैं ये एलिमेंट्स। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट आएगा पद।
Padas known for their musical excellence and aesthetic appeal are scholarly compositions in Telugu and Tamil. A padam also has the sections Pallavi, Anupallavi और चरणम। सो पदम में भी तीनों एलिमेंट्स हैं ही obviously. Music is slow moving, natural and dignified and there is balance between words and music throughout song. ठीक है, सो पदम बेसिकली ये डांस से रिलेटेड है, एज द नेम सजेस्ट है ना, ठीक है, क्योंकि पदम का मतलब होता है चरण, तो ये डांस के लिए इस्तेमाल हो रहा है, राइट। और वर्ड्स और म्यूजिक का अच्छा बैलेंस है, क्योंकि कहीं हमने देखा है ना, जैसे गीतम में वर्ड्स ज़्यादा हैं, कहीं जो है वो साहित्य का कम इस्तेमाल हो रहा है, right. All the Navarasa are portrayed in padam, सभी नवरसों को पदम में पोर्ट्रे किया जाता है। तो खैर जब मैं आगे आपको डांस फॉर्म्स कराऊँगा ना, तो वहां पर हम नवरस को समझेंगे। खैर उसके अलावा जब हम मेंस में जाएंगे तो नवरस को वहां पर और डिटेल में समझेंगे, लेकिन श्रृंगार का सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है लव को एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है, क्योंकि ये डांस फॉर्म है और जो मतलब राजाओं की कोर्ट वगैरह होती थी तो मंदिर वगैरह में भी जो मतलब किया जाता है तो डांस किया जाता है, तो श्रृंगार रस का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ऑब्वियसली। नेक्स्ट आएगा Javali. Javali are composed in Telugu, Kannada and Tamil and they resemble the thumris of Hindustani music. तो जवाली अगेन जो है वो डांस से रिलेटेड रिलेटेड आ गया, क्यों? क्योंकि ठुमरीज जो है वो डांस से रिलेटेड है, ठुमरी थोड़ा अपबीट है, राइट। द सो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जिस तरह कृति जो है वो ध्रुपद के इक्वल आ गई, ठीक है, तो जवाली जो है वो ठुमरी के इक्वल आ गई। तो ध्यान रखना है हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक और Carnatic क्लासिकल म्यूजिक के कौन कौन सी म्यूजिक फॉर्म्स एक दूसरे के जैसी हैं, ठीक है। The Javalis are popular because of attractive melodies. In contrast to padas which portray divine love, Javali are song which are sensuous in concept and spirit. So देखिए जो जवाली और पद दोनों डांस के लिए हैं, लेकिन डिफरेंस क्या है कि पदम में जो है वो डिवोशनल श्रृंगार है, मतलब राधा कृष्ण के प्रेम के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन यहां पर जवाली में जो है वो थोड़ा सा प्रेम के बारे में श्रृंगार ही रस का इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन थोड़ा उससे बाहर निकल गया, ठीक है, मतलब डिवोशनल ना होकर लेकिन श्रृंगार का इस्तेमाल किया जा रहा है, राइट। नेक्स्ट आएगा तिलन। The name Tilan constitute the rhythmic syllables ती, ला और ना, तीन आ रहा है ना, तिलना, तिलना, तीन सिलेबल इस्तेमाल हो रहे हैं, ठीक है। इट इज द लाइवलीएस्ट। अब तिलना किसके बराबर है? तिल जो है, तिलना जो है वो तरानों के बराबर है, क्योंकि ये सबसे अपबीट है, ठीक है। Of musical forms and is said to have originated in eighteen century. It correspond to the tarana of Hindustani music. Hindustani music के जो तराने हैं ना, हैप्पी मूड के जो गाने होते हैं, ठीक है, वो Carnatic के साथ क्या है, Carnatic के तिलाना है। It is, it usually begins with jatis. Jatis मतलब, आ, मतलब क्या बोलते हैं, जैसे आपने सुना ना, जो पांच जातियां मैंने आपको बताई ना, ताल जो गाकर ताल गाई जाती है, ठीक है। पल्लवी अनुपल्लवी कंसिस्ट ऑफ जातिज एंड चरणम है साहित्य जातिज एंड स्वर, बहुत इंपॉर्टेंट है। पल्लवी और अनुपल्लवी जो है वो जातियों की है और साहित्य कहां पर है, चरणम में। नेक्स्ट आएगा पल्लवी होती क्या है ये बता दे। The term Pallavi is coined from initial syllables of the three words padam, layam और विनयसम, ठीक है, वर्ड्स, टाइम और वेरिएशंस, ठीक है। It is similar to khayal. अब बहुत इंपॉर्टेंट, पल्लवी किसके इक्वल है, ख्याल के इक्वल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तिलन किसके इक्वल है, तराने के, ठीक है। इधर जवाली किसके इक्वल है, ठुमरी के, ठीक। कृति किसके इक्वल है, ध्रुपद के। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान रखिएगा, right. In this branch of manodharma sangeet the musician has ample opportunities to display his or her creative talents, imaginative skill and musical intelligence. Now, Pallavi में improvisation हो सकता है, improvisation को लेकर बहुत स्ट्रिक्ट है Carnatic म्यूजिक, लेकिन पल्लवी में improvisation किया जा सकता है। It may be on any theme, though the devotional is always preferred. In Pallavi, neither the sahitya nor the music is pre-composed and the singer has the choice to choose the sahitya, raag and taal. तो सिंगर की डिस्क्रिप्शन पे है, ठीक है, कि पल्लवी में किस साहित्य का इस्तेमाल करना है, किस राग का, किस ताल का इस्तेमाल करना है। तो प्रीफिक्स पहले से फिक्स नहीं है, तो इम्प्रोवाइजेशन का स्कोप जो है वो पल्लवी में है, ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। नेक्स्ट आएगा तानम। This is a branch of raag alapana. It is raag alapana in madhyam kala और medium speed. There is perceptible rhythm in this, so तानम जो है वो मीडियम स्पीड, मीडियम टेम्पो का है। The rhythmical flow of music flowing in fascinating patterns makes Tanam singing the most captivating part of raag exposition. The word Anantanam is dexterously used in merge with musical pattern. So Anantanam या तानम का इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा मतलब बहुत रिदमिक सा फ्लो है इसमें, ठीक है, बहुत रिदमिक है ये। और आ, मतलब बीच में इसमें क्या बोलते हैं, पल्लवी अनुपल्लवी में इसका खास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। अब देखते हैं सिमिलरिटीज। तो these are the music forms. Tanam जिसके साथ अन्नतानम भी नाम यूज, यूज होगा, ठीक है, मोस्ट कैप्टिवेटिंग है ये, सबसे ज्यादा सुनने में बेहतरीन लगते हैं तानम। उसके अलावा पल्लवी, तिलाना, जवाली, पदा, और कृति, कीर्तनम, वर्णम, जाति स्वरम, स्वर जाति, सुलाड़ी और गीतम। These are the music forms of Carnatic music, Carnatic classical music, ठीक है। Now we see the similarities between Hindustani and Carnatic music. तो शुरुआत तो इंडियन क्लासिकल म्यूजिक से ही हुई है, अलग अलग तो वो मतलब इवेंचुअली अलग अलग हुए जब फॉरेन इन्वेजन हुए नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से, राइट। द बेसिक एलिमेंट स्वर, राग और ताल तो तीनों में ही है, ठीक है। सात स्वर हैं, इधर छह राग हैं लेकिन उधर बहत्तर राग हैं, लेकिन राग तो है ही, ठीक है। इधर ताल कम है, उधर ताल है थोड़ी ज्यादा है, उधर जाति है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है तालें। Are foundation of both Carnatic and Hindustani, but ये तीन बेसिक एलिमेंट तो एक गाने में है ही, right. Both are related to religion as Hindustani music originate, uh, originated in the Vedic period while Carnatic music originated during the Bhakti movement. दोनों ही हिंदुइज्म से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ना कि हिंदुस्तानी म्यूजिक की जड़ें जो हैं वो ऋग्वेद सामवेद में है, राइट। और जो Carnatic म्यूजिक है वो मेडिवल पीरियड से डेवलप होता हुआ नजर आता है हमें, ठीक है। Both the music evolved with Sanskrit language scripts through Vedic traditions. बहुत ही इंपॉर्टेंट, संस्कृत लैंग्वेज और वैदिक ट्रेडिशंस दोनों में ही है। The central notion in both systems is the melodic raag sung to rhythmic cycle taal. तो राग गाए जाते हैं दोनों में ही, ठीक है, और रिदमिक ताल होती हैं, ठीक है, और साहित्य दोनों का अलग-अलग है, ठीक है। जो कार्नेटिक का जो साहित्य है वो तेलुगु, तमिल, कन्नड़ भाषा में है और वो डिवोशनल है मोस्टली, ठीक है। और साहित्य या लिरिक्स जो हिंदुस्तानी का है वो पर्शियो, अरबिक, हिंदी और मतलब ब्रज भाषा में है। वो डिवोशनल भी हो सकता है, सेक्युलर भी हो सकता है, उसके कई सारे थीम्स हैं। यहाँ पर मोस्टली डिवोशनल है, ठीक है। डिफरेंसेस में देख लेते हैं, ये सब डिफरेंसेस में आ जाएंगे पॉइंट। फीचर हिंदुस्तानी Carnatic. तो सबसे पहले हिस्ट्री की बात करें, it goes back to Vedic times, originated in medieval. Carnatic medieval में, हिंदुस्तानी वैदिक टाइम से डेवलप्ड है। प्रेजेंस इन इंडिया, ये नॉर्थ इंडिया में, ये साउथ इंडिया में। इन्फ्लुएंस किसका है? अफगानी, पर्शियन, अरब, और इस साइड ये इंडिजिनस है, ये इंडिया का ही है, ठीक है। राग कितने हैं? इधर छह प्रिंसिपल राग है, उधर बहत्तर राग है, ठीक है, ध्यान देना है। टाइम क्या है? It flows, follows the time, does not follow any time, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये समय से बंधे होते हैं, ठीक है, वो समय से बंधे हुए नहीं है। सब स्टाइल क्या है? घराना सिंगिंग स्टाइल है, और more vocal style even when played with instrument, ये ज्यादा वोकल है, और इधर घरानों, घरानों के अपने अपने जो हैं वो स्टाइल्स हैं, और इसका स्टाइल क्या है? ये बहुत ज्यादा वोकल है, इसमें लिरिक्स जो है वो ज्यादा है as compare to Hindustani. Carnatic में लिरिक्स ज्यादा है एज कंपेयर टू हिंदुस्तानी, ध्यान रखेंगे आप। वर्ड्स किस तरह? Formal and not clearly articulated, फॉर्मल वर्ड्स हैं और बहुत क्लियर नहीं है, क्योंकि कहीं ब्रज भाषा इस्तेमाल हो जाती है, कहीं हिंदी इस्तेमाल हो जाती है, कहीं फारसी इस्तेमाल हो जा रही है, कहीं उर्दू इस्तेमाल हो जा रही है, right. Words important in order to express. और इधर जो है वो क्योंकि साहित्य ज़्यादा है यहाँ पर, तो वर्ड्स पर खासा इमो खासा ध्यान है। और अगर कन्नड़ में है तो फिर वो कन्नड़ में, ऐसा नहीं है कि कन्नड़ और तेलुगु को मिक्स हो रहा है, तेलुगु तमिल को मिक्स हो रहा है, नहीं, ऐसा नहीं। लेकिन यहाँ पर वर्ड्स जो है वो मिक्स हो जाते हैं। हिंदुस्तानी में वर्ड्स मिक्स हो जाते हैं, कर्नाटिक में वर्ड्स मिक्स नहीं होते, ध्यान दीजिएगा। इम्प्रोवाइजेशन की बात करें तो scope of variation and improvise, Hindustani में वेरिएशन ज़्यादा है, लेकिन कर्नाटिक में ज़्यादा फ्रीडम नहीं है, ना के बराबर है। पल्लवी में थोड़ा बहुत चेंज कर सकता है, वो भी बहुत थोड़ा बहुत, ठीक है। टेम्पो की बात करें तो slow with long note values increasing in intensity. Hindustani जो है वो टेम्पो उसका स्लो है और लंबे लंबे आलाप गाया जाता है उसमें, ठीक है। कर्नाटिक में क्या है, थोड़ा सा फास्टर टेम्पो है, ठीक है, और नोट्स जो है वो थोड़े छोटे होते हैं क्योंकि वोकल्स उसमें ज्यादा है कर्नाटिक में एज कंपेयर टू हिंदुस्तानी में, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट्स क्या है, तबला, सारंगी, सितार, संतूर और इधर वीणा, मृदंगम एंड मैंडोलिन, ध्यान देंगे, these are the instruments. So this is the difference between Hindustani and Carnatic music, and here endeth the today's lesson. So you will get the PDF of this session from my Telegram channel Chauhan sir history. Definitely subscribe करें इस Telegram Channel को अगर आपने नहीं किया तो। उसके अलावा दस परसेंट का डिस्काउंट चाहते हैं तो आपको पता है, आपको मुझे आपको जो है वो मेरा कोड यूज़ करना पड़ेगा चौहान सर हिस्ट्री, आपको मिलेगा दस परसेंट का डिस्काउंट और मुझे मिलेगा आप लोगों का सपोर्ट। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आई होप आपको Carnatic म्यूजिक समझ आया हो। जो फैक्ट्स निकल कर आए हैं वो फैक्ट्स जो है वो डेफिनेटली आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। बहुत सारे फैक्ट्स निकल कर आए हैं, कुछ कॉन्सेप्ट्स मैंने देने की कोशिश करी, लेकिन मेंस में जब ले जाऊंगा आपको तो वहां पर थोड़ा सा डीप में ले जाएंगे कॉन्सेप्ट्स को, ठीक है। सो अब हमारा बचता है पार्ट थ्री। पार्ट थ्री जुड़ा है हमारा फोक म्यूजिक से, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। तो अगला सेशन आएगा, आपको Telegram Channel पर डेफिनेटली लिंक मिल जाएंगे। उसके अलावा Special Classes में आना शुरू कीजिए। Special Classes में मैं सेशंस ले रहा हूँ, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री Special Classes में करवा रहा हूँ मैं, मेक श्योर कि आप जुड़े मुझसे, ठीक है। सो खत्म करते हैं आज पर आज का ये सेशन। मिलता हूँ आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, have a nice day.